दोस्तों, bihar police के ऑफिशियल वेबसाइट पर आज के डेट में 25 जनवरी 2021 को चार महत्वपूर्ण नोटिस आया हुआ है। तो चलिए एक एक करके सभी नोटिस को देख लेते हैं क्या इसमें दिया हुआ है। तो सबसे पहला नोटिस देख लीजिए। यह जो संबंधित है विज्ञापन संख्या जीरो टू दो हज़ार उन्नीस से संबंधित है। फिजिकल टेस्ट के लिए दोबारा यहाँ पर मौका दिया गया है। कोविड उन्नीस संक्रमित महिला अभ्यर्थियों को फिजिकल टेस्ट के लिए दोबारा मौका दिया गया है। यहाँ पर दिया हुआ है परिषद के विज्ञापन संख्या जीरो टू दो हज़ार उन्नीस के अधीन bihar police संगठन में सिपाही के पद पर चयन हेतु शारीरिक दक्षता परीक्षा, फिजिकल टेस्ट, अभिलेख सत्यापन, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जिन अभ्यर्थियों ने कोविड उन्नीस से संक्रमित होने के कारण नई तिथि निर्धारित करने का अनुरोध किया, उनकी सूची निम्नवत है। कोविड उन्नीस पॉजिटिव था, इस कारण से पंद्रह दिन के बाद यहाँ पर डेट दिया गया है। इस नोटिस में आप अपना नाम मिला लीजिएगा, नाम यहाँ से देख लेना है, रोल नंबर यहाँ से देखना है। परीक्षण की तिथि पहले जो निर्धारित था सात जनवरी 2021, अब जो दिया गया तीस जनवरी 2021 प्रातः दस बजे। साथ में आपको डॉक्यूमेंट भी लेकर जाना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी किया जाता है। यहाँ से देख लीजिए और इस नोटिस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड करके आप अपना नाम इसमें से मिला लीजिएगा। बाकी यहाँ पर भी आप चेक कर सकते हैं, वीडियो को रोक करके आप एक एक करके चेक कर लीजिए। टोटल यहाँ पर तैंतालीस कैंडिडेट का लिस्ट में नाम दिया हुआ है। यह जो वैकेंसी है 2019 से संबंधित है, ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी पदों पर 2019 में वैकेंसी आई थी। इसके बाद है यहाँ पर सूचीबद्ध सभी अभ्यर्थियों को शारीरिक दक्षता परीक्षा में भाग लेने हेतु तीस जनवरी 2021 प्रातः दस बजे सुबह में बुलाया गया है। शहीद राजेंद्र प्रसाद सिंह राजकीय उच्च विद्यालय पटना हाई स्कूल गर्दनी बाग में आपको बुलाया गया है। इसके बाद है सभी अभ्यर्थी पूर्ववत शर्तें के अधीन अपने सभी अभिलेख, सभी डॉक्यूमेंट आपको साथ में लेकर जाना है। फिजिकल के समय डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी किया जाता है और साथ में कोविड उन्नीस का निगेटिव रिपोर्ट भी आपको लेकर जाना है कि अब कोविड उन्नीस पॉजिटिव नहीं है, निगेटिव रिपोर्ट होना चाहिए। इसके बाद स्पष्ट किया जाता है इन अभ्यर्थियों को शारीरिक दक्षता परीक्षा एवं अभिलेख सत्यापन हेतु कोई दूसरा अवसर अब नहीं दिया जाएगा। जितने भी डॉक्यूमेंट है सभी डॉक्यूमेंट भी लेकर जाना है और पुराना जो एडमिट कार्ड है एडमिट कार्ड भी लेकर जाइएगा। इस लिस्ट में अगर आपका नाम है तो दोबारा से तीस जनवरी 2021 को आपका फिजिकल होगा। अब चलिए दूसरा नोटिस देख लीजिए। दूसरा नोटिस जो संबंधित है विज्ञापन संख्या जीरो टू दो हज़ार उन्नीस से संबंधित है। यहाँ पर दिया हुआ है परिषद के विज्ञापन संख्या जीरो टू दो हज़ार उन्नीस के अभ्यर्थियों के व्यक्तिगत प्रोफाइल समीक्षा हेतु अंतिम अवसर यहाँ पर दिया गया है। 2019 में bihar police कांस्टेबल के ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी पदों पर वैकेंसी आई थी और जितने भी बॉयज है सभी का फिजिकल कंप्लीट हो गया है और फिजिकल के समय डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी किया जाता है। कुछ कैंडिडेट को दोबारा से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए प्रोफाइल स्क्रूटनी के लिए बुलाया गया था, उसमें से कुछ अभ्यर्थी उपस्थित हुए हैं और कुछ अभ्यर्थी उपस्थित नहीं हुए हैं, तो उसको दोबारा से मौका दिया गया है। अगर आप अब नहीं जाते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए तो आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। तो इसी नोटिस में यही दिया हुआ है। इक्कीस जनवरी, बाईस जनवरी और तेईस जनवरी को बुलाया गया था। कुछ अभ्यर्थी जिनके अनुक्रमांक नीचे दिया गया है समीक्षा के लिए उपस्थित नहीं हुए हैं।
सीएसबीसी का ऑफिस जाना है, यहाँ पर दिया हुआ है, नाम दिया हुआ है, अंकित नाम के समय यहाँ पर जो भी आपका नाम है, रोल नंबर है, उसके सामने डेट दिया हुआ है, तो उस समय पर आपको जाना है। सीएसबीसी का ऑफिस का एड्रेस है यहाँ पर बैक हार्डिंग रोड, सचिवालय हाल्ट के निकट, पटना एक आपको जाना है। इसके बाद है यहाँ पर स्पष्ट किया जाता है कि संवीक्षा हेतु यह अंतिम अवसर है, दोबारा अब कोई भी आपको मौका नहीं दिया जाएगा और इसमें अनुपस्थित रहने पर बिना कोई कारण बताए आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। आपका जो एप्लीकेशन रद्द कर दिया जाएगा, अब आपको दोबारा कोई भी मौका नहीं दिया जाएगा। तो अगर आप जेन्युइन कैंडिडेट है तो निश्चिंत होकर जाइए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है। सभी डॉक्यूमेंट आप साथ में लेकर जाइएगा। तीस जनवरी 2021 एक पी एम दोपहर एक बजे बुलाया गया है। यहाँ से आप अपना नाम चेक कर लीजिएगा। इस पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप नहीं जाते हैं तो अब आपको कोई अवसर नहीं दिया जाएगा और आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। यहाँ से आपका जॉब नहीं होगा। अगर फिजिकल में अच्छा मार्क्स है फिर भी आपका सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि दोबारा से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है। अगर आप नहीं जाते हैं तो रद्द कर दिया जाएगा। इसके बाद है तीस जनवरी 2021, यहाँ पर चार पी एम का टाइम है। इसमें से देख लीजिएगा आप अपना नाम। टोटल दो सौ सत्ताईस अभ्यर्थी को यहाँ पर बुलाया गया है। तो एक एक करके आप अपना नाम अच्छे तरीके से चेक कर लीजिएगा। अब चलिए तीसरा नोटिस देख लीजिए। यह जो नोटिस है तीसरा नोटिस है, दो नोटिस यहाँ से आप देख लिए हैं। चलिए अब तीसरा नोटिस देख लीजिए। टोटल चार नोटिस आज दिया गया है सीएसबीसी का ऑफिशियल वेबसाइट पर। यह जो नोटिस है विज्ञापन संख्या जीरो थ्री दो हज़ार उन्नीस से संबंधित है, बिहार होमगार्ड ड्राइवर पोस्ट से संबंधित है। 2019 में वैकेंसी आई थी और 21 जनवरी को कुछ कैंडिडेट को दोबारा से बुलाया गया था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, नहीं गया है। तो उसमें से एक ऐसे अभ्यर्थी है यहाँ पर सुबोध पासवान है, 30 जनवरी 2021 साढ़े बारह पी एम में बुलाया गया। अगर आप नहीं जाते हैं, यहाँ पर दिया गया है, स्पष्ट किया जाता है कि संवीक्षा हेतु यह अंतिम अवसर है, इसमें अनुपस्थित रहने पर बिना कोई कारण बताए आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। अगर आप दोबारा से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नहीं जाते हैं तो आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। इस डेट में जो बुलाया गया है आपको तीस जनवरी को, तो आपका जितना भी डॉक्यूमेंट है सभी डॉक्यूमेंट लेकर आपको दोबारा से जाना पड़ेगा। अगर आप नहीं जाते हैं तो आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। और बिहार पुलिस कांस्टेबल वाले कैंडिडेट को भी बुलाया गया। अगर आप नहीं गए हैं, इक्कीस, बाईस और तेईस जनवरी को बुलाया गया था, तो दोबारा से चले जाइए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। नहीं जाने पर तो आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। अब चलिए चौथा नोटिस देख लीजिए। चौथा नोटिस यहाँ पर दिया हुआ है, आज ही के डेट का है, पच्चीस जनवरी 2021 का सभी नोटिस है। यह जो नोटिस संबंधित है विज्ञापन संख्या जीरो चार दो हज़ार उन्नीस से संबंधित है। परिषद के विज्ञापन संख्या जीरो चार दो हज़ार उन्नीस अभ्यर्थियों के व्यक्तिगत प्रोफाइल समीक्षा हेतु अंतिम स्मार यहाँ पर अंतिम अवसर दिया गया। अगर आप नहीं जाते हैं तो आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। बाकी डिटेल्स नोटिस यहाँ पर देख लीजिए।
केंद्रीय चयन परिषद विज्ञापन संख्या जीरो चार दो हज़ार उन्नीस, जो परिवहन विभाग में चलन दस्ता सिपाही परिवहन विभाग से संबंधित है, मोबाइल स्क्वाड कांस्टेबल पोस्ट से संबंधित यह नोटिस है। के ऐसे अभ्यर्थियों को जिनकी शारीरिक दक्षता परीक्षा फिजिकल टेस्ट संपन्न हो चुकी है को व्यक्तिगत प्रोफाइल समीक्षा के लिए दिनांक 21 जनवरी को बुलाया गया था। 21 जनवरी को बुलाया गया था और जिसमें से कुछ अभ्यर्थी नहीं गए हैं। कुछ अभ्यर्थी जिनके अनुक्रमांक नीचे अंकित है वे उक्त निर्धारित तिथि को समीक्षा हेतु उपस्थित नहीं हुए हैं। इन अभ्यर्थियों को पुनः निर्देश दिया जाता है कि वे वांछित अभिलेख, जितना भी आपका डॉक्यूमेंट है सभी डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाना। अभिलेख के साथ दिनांक 30 जनवरी को अपराह्न साढ़े बारह बजे बाइक हार्डिंग रोड सचिवालय हाल्ट के निकट पटना एक आपको जाना है। इसके बाद यहाँ पर स्पष्ट किया जाता है कि समीक्षा हेतु यह अंतिम अवसर है, इसमें अनुपस्थित रहने पर बिना कोई कारण बताए आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। फिजिकल में चाहे आपका कितना भी अच्छा मार्क्स आया है, अगर आप दोबारा से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नहीं जाते हैं तो आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी और आपको जॉब नहीं होगा। तो अगर इस लिस्ट में आपका नाम है तो आप चले जाइए, अगर आप जेन्युइन कैंडिडेट है तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है, सभी अपना डॉक्यूमेंट लेकर आप जा सकते हैं। यहाँ से आप अपना रोल नंबर मिला लीजिएगा, तीस जनवरी 2021 साढ़े बारह पी एम का है। और जो बिहार पुलिस कांस्टेबल में नहीं गए हैं कैंडिडेट, इक्कीस, बाईस और तेईस जनवरी को बुलाया गया था, उसको भी दोबारा से मौका दिया गया है तीस जनवरी को। अगर आप नहीं जाते हैं तो आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। तो इस तरह से टोटल चारों नोटिस देख लिए। और आप सभी का कमेंट रहता है बिहार पुलिस 2020 नई भर्ती एग्जाम डेट को लेकर एग्जाम कब तक ली जाएगी। 2020 में चौरासी सौ पंद्रह पदों पर वैकेंसी दिया गया है और वैकेंसी देने के बाद कुछ ही दिनों के बाद ऑफिशियल वेबसाइट पर एग्जाम डेट भी दे दिया गया है। एग्जाम जो डेट निर्धारित है 14 मार्च एवं 21 मार्च 2021 को। तो एग्जाम बिल्कुल समय पर ही लिया जाएगा क्योंकि ऑफिशियल वेबसाइट पर बहुत पहले ही नोटिस दे दिया गया है। आप लोग तैयारी करते रहिए। 14 मार्च को दो शिफ्ट में और 21 मार्च को दो शिफ्ट में, टोटल चार शिफ्टों में एग्जाम ली जाएगी और बिल्कुल समय पर ही एग्जाम लिया जाएगा। एग्जाम डेट नहीं बढ़ेगा, इसलिए तैयारी करते रहिए।